सरकार भले ही सारे जगे सडक बनने का दावा करती हो लेकिन अलिगड के गाउं में आज भी लोग सडक के लिए तरस रहे हैं यहां पिछले 25 सालों से कोई सडक बनी नहीं है जिससे ग्रामीनों को खासी दिक्कत होती है गुस्ताएं ग्रामीनों ने एलान कर दिया है कि आगामी विधान सवाचुनामों में वहें बहिसकार करेंगे तब तक सडक नहीं मिलेगी तब तक वहें वोट नहीं डालेंगे सुनिए ग्रामीनों की जवानी क्या है उनकी समश्या इस रास्ते को बने गुए 25 साल हो चुके लगभग इसके बाद ने किसी विधायक ने ज्यान दिया और एक बार दो साल पहले हम देलेड साब के पास गहे थे उन्होंने भी आश्वासन दिया थे कि हो जाएगी और अब लोग जाते हैं तो वो प्या कहते हैं जो रहे हैं तो जिस तरह से आप लोगों के यहां पर आज प्रदर्शन कर रहे हैं अगर कोई भी नेता आप लोगों की नहीं सुनता है अब भी तो फिर जैसे आप लोगों को मनाने के लिए नेता लोग यहां पर आएंगे तो हमारी रास्ता प्रूब्रूब हैं उसके बात करो जैसे आप बताइए आप बुजुर्ग है और आप विकलांग भी है ऐसे में इस सड़क पर चलना कैसा है और इसके लिए दुवारा मुझे ऑपरेशन तराना पड़ा है उसमें पस पड़ जाता है तो हस्पिकल भागो मेरे तरी लाश्री पर अठाश हो चुछ तो यह इन्हों ने जो है सिकायद की है क्या ना में आपका गजिंद्र सारसत तो कह कहां कहां सिकायत की है मैंने लोक निर्मान विभाग में किये जिला पंचैत में किये और मुख्य मंत्री जी के यहां किये और लोक निर्मान मंत्री जुए उनके यहां पर भी किये पर कोई भी सुनने वाला नहीं है कई समाधान सिकायत का कुछ नहीं है और पोर्टल पर भी तो वहां से गोड़ा व्लोक के लिए बेज देते हैं और देते हैं कि आपकी सड़क लोग नर्मान विवाग द्वारा बनेगी मेरे पास रिपोर्ट भी हैं वहां से उन्होंने सेक्रेटर साब ने रिपोर्ट लगा के बेज दी कि पीड़वडी द्वारा बनेगी और द्वाग में ले लो आप लोग नर्मान में तो उसे भी नहीं लेने के लिए अपने विवाग में जो आप ले आप लोगों ने जो सिकायत की है उसके प्रूफ हैं जरा मीडिया को दिखाएं मेरे पासारे प्रूफ हैं